हेलो एब्रीवान वेल्कम बैक टो माई चैनल और सबसे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहती हूं को लेकर डरने की कोई जरूरत नहीं बस आपको थोड़ा सा सेफ रहना है अपने आपको सिक्योग रखना है बाहर से जो भी अंदर आते हैं आपके घर पे आपके फामिली मेंबर्स होते हैं जेने ओफिस के लिए काम से बाहर जाना पड़ता है तो आते ही उन्हें हैंड वाश करवाईए वो हैंड वाश अच्छे से करें इसके बाद कोई दूसरा काम करें अगर आप घर से किसी रीजन से बहार निकलते हैं वैसे कोशिश करिए वाइट करिए बहार मिलना निकलना और ग्रुप में अभी मिलना थोड़े दिनों के लिए अवाइट कर दीजे फिर भी आपको किसी रीजन की वज़े से निकलना पड़ता है तो साथ में सैनेटाइजर जरूर ले जाए जाए, सैनेटाइजर का यूज करें वापस आने के बाद हैंड वाश करें बच्चों को लेकर जाए तो मास का यूज जरूर करें तो बस यह सिंपल चोटी-चोटी से चीज जाए ज्यादा फेवरेट वाला हो गया जो मैंने अभी ओर्डर किया विकर इसके बैनिविट्स आप सुनेंगे ना तो मतलब आप तंग रह जाएंगे इतने गजब के इसके बैनिविट्स है इसकी क्वालिटी बहुत अची है कौन सा ये शैंपू है तो मैं अभी आपको इसके बारे में मैं सबसे पहले आपको बताती हूं अगर आप नहीं ये बस तो ती हैं चीजे आपको बड़ेटी आपको बड़ेटी आपको बताती हूं अगर आप नहीं ये बस तो ती हैं चीजे आपको बड़े गौर से सुननी है अगर आप ने इसको 45 डेज तक यूज कर लिया कंटीनू 45 डेज बस आपको कंटीनू शैंपू को यूज करना है ध्यान से सुन लीजे फिर आप देखेंगे आपकी है ग्रोथ जो है ना 1-2-3 इ इसके लिए मैं आप लोगों के साथ इंडिडियूस करवारी हूं इससे टो फ्लीज प्लीज प्लीज जरूर उरे अगर आप बल ओल नंबे करने ध्यमस कारनेगर आपको होलिए ज्यादा लम्बे करने में तो इससे ट्राइए और मैं एक और भी चीज बतादी हूँ और आ फॉल स्टार्ट हो गया है और जहां पर थोड़ा सा भी उस जगे पर एक गंजा पना गया है बाल खतम हो गया है वहां से वह बाल आपके वापस आना शुरू हो जाएंगे त्रस्ट मी आप एक बार इस शांपू को डेफिनिटली ट्राइ करो मैं शांपू के इसमें अलरडी मिली हुई है इन सारी यह तो आपको पता है कि एक नैचुरल थेरपी वाला शांपू है और यह वह चीजे हैं जो हमारी पुराने टाइम पर हमारी जो दादी नानी वगरा यूस करती थी वह पहले कोई शांपू नहीं यूस करती थी वह आवला शिका काई अगरू नहीं आमला का याउन ड्चि को फी अपको यह तो आपको यह तेजी से बढ़ती है तो यह सारी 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 चीजों को अलग-अलग से यूज करने से अच्छह आपको एक साथ एक या बाटल मी यह सारी चीजे मिल लाए है मतलब आपका dandruff भी कम हो जाने वाले, अगर कहीं गंजा पन है तो वो भी चला जाएगा hair growth भी बढ़ेगी और साथ में आपके बाल होने वाले बहुती सिल्की, बहुती शाइनी आप देख सकते हैं मैंने कुछ भी ट्रीटमेंट नहीं किया है, simply मैंने बस यह दोनों चीजें यूज की लाइक शैम्बू एंड कंडिशनर यूज की इसके लावर ट्रस्ट में मैंने कुछ भी यूज नहीं की आपने बालों पर आप देख सकते हैं मेरे बाल काफी सीरे हो गया है, स्ट्रेट से लग रहे हैं, बहुती सॉफ्ट, बहुती सिल्की से हैं, बार बार टच करने का मन करता है और सबसे अची चीज इससे मेरे बालों की हैग ग्रोथ पड़ी है बाल मेरे लंबे हुए हैं, मैंने कुछ टाइम परेले है कट लिया था, उसे बाल मेरे तोड़े शॉट हो गया तो मैं बहुत परिशान थी उसकी वजह से क्योंकि मुझे शॉट है, तो अब मैं देख रही हूँ मेरे बालों की ग्रोथ देवाई बढ़ रही है and I am really thankful for NQ, क्योंकि NQ ने इतने अच्छे ब्रैंड, मतलब इनका है, इतने अच्छे नोने शैंपू निकाले हैं, कोई भी side effect इस शैंपू के मुझे नहीं देखने को मिले, I love this shampoo and conditioner, इसका conditioner भी इतना अच्छ है, उसकी smell इतनी mild सी है, जो आप उसको apply करते हैं, दन आप देख करती हूं, इसके conditioner की, तो इसका conditioner same है, इसका review में अलड़ी कर चुकी है, यह भी है magical moringa का conditioner, moringa बहुत ही rare होता है, इसमें moringa extract है, moringa इसमें मिला हुआ है, तो सोचिए कितना अच्छ होगा, अच्छे से conditioning करता है, conditioner बहुत जादा मस्त होता है, अगर आप conditioner करना चाहते हैं, तो जादा जरूरी होता है, इससे आपके hair damage होते हैं, उससे repair होता है, soft होते हैं, silky होते हैं, बाल आप देखेंगे, कि जो बाल आपके उड़े-ड़े से लगते हैं, वैसा कुछ भी नहीं होगा, बाल काफी smooth से लगेंगे, काफी like fizzy hair नहीं होते हैं, soft होते हैं, look wise देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं, बिना किसी therapy, बिना किसी straightener, कि आप straight बाल पा सकते हैं, with the help of conditioner, so आपको लेना है ये वाला shampoo, अगर आपको चाहिए, अच्छी वाली hair growth, चाहिए, आपको 1-2-3 inches hair growth, चाहिए, within 45 days, तो आप ये shampoo use करिए, with this conditioner, तो मुझे तो ये बहुत use कर लिया है, इस shampoo को, जब इतना use कर ले और इतने में मुझे रिजर्ट दिखने लगा है, तो जब आप पूरी बॉटल खतम कर लेंगे, तो कितने अच्छे रिजर्ट दिखेंगे, मैं इससे पहले जो किया ता review, उसके भी रिजर्ट बहुत ही awesome थे, इसके बाद मैंने इस अगर आप इसको देख पाएं, यह भी काफी यूज हो चुका है, विकर दोनों को मिला के मतलब दोनों का ही combination यूज करती हूं, शांपो के बाद कंडिशनर जरूर करती हूं बालो में, तो जाएए आप भी लेट मत कीजे, दैनक्यू ब्रांड के प्रोडट्स बहुत ही में अधर क्योंकि यूज जरूर को में बहुत जाए हूं, अप है या नहीं मुझे जरूर दाएगा, मुझे बढ़ बाएं निक प्रणा पाद से बाएं करिये इसका अपको डिस्क्रिप्शन मॉक्स में मिल जाएगा, और कोशिश करिए इसका ओंभिनेशन नक्को आपको तो भी अच्छे खासे मिल जाएंगे आपको याज कर विडियो कैसा लगा जो परसनल मेरा एक्सपीरेंस वीडियो है वो आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताएगा कॉमेंट सेक्शन में और तब तक के लिए बाई बाई और एक छोटी से चीज हाँ बहुत से लोग जब हैवाश करते हैं तो उसमें बहुत सारी गलतियां करते हैं आप अपने हैवाश को जब भी करिए तो कोशिश करिए आपका पानी जो बिल्कुल प्लेन वाटर होना चाहिए रटर होना चेहां, आपको पानी पोड़ना है ख़्याओ घकर एक करोड़ पानी अभर करिए एक नॉर्मल वाटर के ही कोशिश करणी है कि डारेग क्शांपू आपको पने बालों में नहीं लगाए मल के लगा एकना स्कालप lessive up नहीं है अपको मुण लेना है उसे पने अपने शेंपू को या क्णादाई प्रॉटर डाले इस एक पानी को बुषा रुक्ति खाया से कार्या है युष्वान तो बस यह थोड़ा सा मैं आपको बता रही हूँ शाम्पू यूज करने का तरीका तो इसे जरूर ट्राइ करिए को और यह वाला शाम्पू हो गया और यह वाली टिप हो गई तब सोचिए यह दोनों चीजे मिल जाएंगी तो क्या आपके हैर कितने अच्छे ग्रोथ करने व कि मैंने सही बोला था या नहीं